In 1989 to 91 and as, and as a union minister, that Bharat Ratna was conferred to him during our regime. It was a
संविधान दिवस के मौके पर भारत के उपराष्ट्रपति का संबोधन आप सुन रहे थे। नमस्कार, DDNews के विशेष सांकेतिक भाषा समाचार में आप सभी का स्वागत है। आपके साथ मैं हूं पराक्रम सिंह शेखावत और हमारे साथ हमारी सांकेतिक भाषा की सहयोगी है मनीषा शर्मा। शुरुआत करते हैं सुर्खियों के साथ। प्रधानमंत्री ने मन की बात कार्यक्रम के जरिए विचार किए साझा, कहा पेटेंट आवेदन दाखिल करने में भारत की ओर से इकतीस फीसदी की बढ़त एक उपलब्धि। देशवासियों से आगामी एक महीने तक सभी प्रकार के भुगतान डिजिटल तरीके से करने का किया आह्वान। प्रधानमंत्री मोदी ने नागरिकों से कर्तव्य को प्राथमिकता देते हुए विकसित भारत के संकल्प को पूरा करने की अपील की। प्रधानमंत्री ने कहा, वोकल फॉर लोकल से देश की अर्थव्यवस्था को मजबूत बनाने में करें योगदान। प्रधानमंत्री मोदी ने संविधान दिवस की भी दी बधाई। संविधान दिवस के मौके पर राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने सुप्रीम कोर्ट में संविधान निर्माता डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की प्रतिमा का किया अनावरण। न्याय को सुलभ बनाने के लिए प्रणाली को नागरिक केंद्रित बनाने पर दिया जोर। प्रधानमंत्री ने Telangana में श्री रामचंद्र मिशन के कार्यक्रम को किया संबोधित। कहा, भारत सांस्कृतिक पुनर्जागरण की ओर कर रहा है प्रवेश। प्रधानमंत्री ने भारत को बताया विश्व का मित्र। Telangana में चुनाव प्रचार जोरों पर। प्रधानमंत्री ने Toopran और निर्मल में की जनसभा। कहा, बीआरएस और कांग्रेस इन दोनों बीमारियों का इलाज सिर्फ भाजपा ही कर सकती है। गृह मंत्री अमित शाह की चार जनसभाएं, कांग्रेस और बीआरएस की भी कई जनसभाएं। उत्तरकाशी के सिलक्यारा सुरंग में फंसे इकतालीस श्रमिकों को बचाने के लिए अभियान। सुरंग के ऊपर वर्टिकल ड्रिलिंग का काम जारी, सभी श्रमवीर हैं सुरक्षित। भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच दूसरा टी ट्वेंटी मैच तिरुवनंतपुरम में आज। पांच मैच की सीरीज में भारत की एक शून्य से बढ़त।
और आइए अब खबरों पर नजर डालते हैं विस्तार से। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 26/11 मुंबई हमले की 15वीं बरसी पर आतंकी हमले में जान गंवाने वाले लोगों को श्रद्धांजलि दी। मन की बात कार्यक्रम में देशवासियों के साथ अपने विचार साझा करते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि 26 नवंबर को मुंबई में हुए आतंकी हमले ने देश को थर्रा दिया था।
आज 26 नवंबर हम कभी भी भूल नहीं सकते हैं। आज के ही दिन देश पर सबसे जघन्य आतंकी हमला हुआ था। आतंकियों ने मुंबई को, पूरे देश को थर्रा कर रख दिया था। लेकिन ये भारत का सामर्थ्य है कि हम उस हमले से उबरे और अब पूरे हौसले के साथ आतंक को कुचल भी रहे हैं। मुंबई हमले में अपना जीवन गंवाने वाले सभी लोगों को मैं श्रद्धांजलि देता हूँ। इस हमले में हमारे जो जांबाज वीरगति को प्राप्त हुए, देश आज उन्हें याद कर रहा है।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने Telangana के हैदराबाद में कान्हा शांतिवनम में आयोजित एक कार्यक्रम में हिस्सा लिया। श्री रामचंद्र मिशन के कान्हा शांतिवनम का उद्देश्य आधुनिक दुनिया में योग और ध्यान की प्राचीन भारतीय परंपराओं को अपनाना है। प्रधानमंत्री ने श्री रामचंद्र मिशन की स्थापना करने वाले और बाबूजी के नाम से मशहूर शाहजहांपुर के रामचंद्र जी महाराज की 125वीं जयंती के अवसर पर एक स्मारक पट्टिका का विमोचन भी किया। प्रधा-, प्रधानमंत्री ने इस मौके पर कान्हा शांतिवनम का दौरा किया और पौधारोपण भी किया। उन्होंने भारत को विश्व का मित्र बताया। प्रधानमंत्री ने कहा कि जब दुनिया कोविड जैसे संकट में थी तब भारत ने आगे बढ़कर पूरे विश्व की मदद की।
विकसित होता हुआ भारत खुद को एक विश्व मित्र के रूप में देखता है और आप सभी विश्व मित्र भारत। और कोरोना के बाद तो हमने जिस प्रकार से दुनिया के साथ हम खड़े रहे, आज मुझे दुनिया को नहीं कहना पड़ता कि हिंदुस्तान आपका मित्र है। दुनिया कहती है भारत हमारा मित्र है।
इसके अलावा प्रधानमंत्री ने कहा कि गुलामी काल में चेतना को तहस नहस करने का प्रयास हुआ, जिसमें कई विरासत, कई प्रचलित विधाएं पीछे छूट गई, लेकिन अमृतकाल में नई दिशा मिल रही है।
इतिहास साक्षी है कि जब जब जहां जहां गुलामी आई, वहां सबसे पहले उस समाज की असली ताकत पर चोट की गई, उसके चेतना तत्व को तहस नहस करने का प्रयास हुआ, उसके चैतन्य को नष्ट करने के लिए उससे जुड़े सभी मानबिंदुओं को खत्म करना, ये प्रवृत्ति रही। भारत को गुलाम बनाने वालों ने भी हमारी असली ताकत, ज्ञान, ध्यान, योग, आयुर्वेद, ऐसी कई महत्वपूर्ण परंपराएं थी, उसी पर हमला बोला था और इसका देश को बहुत नुकसान उठाना पड़ा। लेकिन अब समय बदल रहा है और भारत भी बदल रहा है।
अब समय बदल रहा है और भारत भी बदल रहा है, ये कहना है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का। साथ ही प्रधानमंत्री ने विकसित भारत के लिए युवा, नारी, श्रम और उद्यम शक्ति को अमृत स्तंभ की बात दोहराई। उन्होंने कहा कि इस वर्ग का सशक्तिकरण करना और अवसर उपलब्ध कराना आज के समय की मांग है।
विकसित भारत के निर्माण के लिए हमें इस अमृतकाल में फोर पिलर्स पर फोकस करना है। मैं इन्हें अमृत स्तंभ भी कहता हूं। ये अमृत स्तंभ है हमारी नारी शक्ति, हमारी युवा शक्ति, हमारी श्रम शक्ति और हमारी उद्यम शक्ति।
इसमें हमारे गरीब, श्रमिक, किसान, पशुपालक, मछुआरे, व्यापारी, विद्यार्थी, नौजवान, हर कोई शामिल है। इनका सशक्तिकरण और इनका आत्मविश्वास बढ़ाना और उनको अनेक विध अवसर उपलब्ध कराना, ये समय की मांग है, बहुत आवश्यक है।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने Telangana के Toopran में जनसभा को संबोधित किया। प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि कांग्रेस और बीआरएस दोनों में कोई फर्क नहीं है। कांग्रेस ने देश में सुल्तान शाही को बढ़ावा दिया और केसीआर ने यहां निजाम शाही को ही आगे बढ़ाया है। उन्होंने कहा कि कांग्रेस और बीआरएस दोनों ही परिवारवाद की सबसे बड़ी प्रतीक हैं। प्रधानमंत्री ने राज्य में बीसी समाज के साथ हुए अन्याय के मुद्दे को भी उठाया। उन्होंने कहा कि बहुमत मिलने पर राज्य में पहला बीसी मुख्यमंत्री बनाया जाएगा।
कांग्रेस हो या बीआरएस, दोनों के कुशासन में हमने देखा है कि सिर्फ कुछ परिवार ही फले फूले हैं, कुछ परिवार के लोगों का ही भला हुआ है। वोट गरीब, एससी, एसटी और बीसी को न्याय देने के नाम पर मांगे गए और सत्ता का फायदा किसी और को हुआ। कांग्रेस ने इतने वर्षों तक आंध्र प्रदेश में सरकारें चलाई, लेकिन बीसी कम्युनिटी से कितने लोगों को सीएम बनाया? Telangana बना तो फिर बीसी समाज के प्रतिभाशाली लोगों को अवसर नहीं मिला। इसलिए ही अब बीजेपी ने Telangana से ये वायदा किया है कि Telangana को पहला बीसी मुख्यमंत्री बीजेपी ही देगी।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने Telangana के निर्मल में दूसरी जनसभा को संबोधित किया। उन्होंने कहा कि केसीआर ने Telangana में विकास और समृद्धि सुनिश्चित करने के लिए कोई प्रयास नहीं किए। यहां के मुख्यमंत्री ने अपनी कार की स्टीयरिंग किसी और को सौंप दी है और अपने फार्म हाउस में शिफ्ट हो गए हैं। प्रधानमंत्री ने उन पर तुष्टीकरण की नीतियां अपनाए जाने पर हमला बोला।
एक तरफ बीजेपी सरकार ऐसी योजनाएं बना रही है, फूड पार्क बना रही है, टेक्सटाइल पार्क बना रही है, लेकिन यहां बीआरएस और कांग्रेस का तुष्टिकरण अलग ही लेवल पर चल रहा है। बीआरएस तो टेक्नोलॉजी तक में तुष्टिकरण ले आई है। क्या अब भारत में धर्म के आधार पर भी आईटी पार्क बनेगा क्या? ये खेल चलता रहेगा क्या? क्या ये भारत के संविधान का सम्मान है क्या? क्या ये बाबा साहब आंबेडकर की भावनाओं का आदर है क्या?
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि राज्य में भूमाफियाओं के खिलाफ कार्रवाई हो, इसके लिए जरूरी है कि यहां पर भाजपा का शासन स्थापित हो। उन्होंने सरकार की विभिन्न योजनाओं का जिक्र कर, करते हुए कहा कि केंद्र सरकार गरीबों को जमीनों के कानूनी दस्तावेज देने के प्रयास कर रही है।
Telangana में बीजेपी सरकार इसलिए भी जरूरी है ताकि आपकी जमीन पर कब्जे का खेल बंद हो। केसीआर सरकार यहां धरणी के माध्यम से भूमाफिया के साथ खड़ी है। बीजेपी सरकार स्वामित्व योजना के तहत गांवों में घर और जमीन के ड्रोन से नक्शे बनवा रही है। कोशिश ये कि गरीब एससी एसटी परिवारों को अपनी जमीन और घर के कानूनी दस्तावेज मिले। बीजेपी मी भूमि सिस्टम जैसी नई व्यवस्था भी बनाएगी।
उत्तरकाशी के सिलक्यारा सुरंग बचाव अभियान को तेज कर दिया गया है। जानकारी के मुताबिक ऑगर मशीन के अलावा अन्य विकल्पों पर भी काम जारी है। एक वर्टिकल ड्रिलिंग की जा रही है जो कि अगले दो दिन में पूरी होगी। वहीं दो हॉरिजॉन्टल ड्रिलिंग भी की जा रही है। हालांकि इसे पूरा होने में काफी दस दिन का समय भी लग सकता है, ऐसा, ऐसी आशंका जो है, ऐसा अनुमान जताया जा रहा है।
छह प्लान काम कर रहे हैं। पहले पांच बताया था, उस वक्त भी छठा प्लान तो मौजूद था, वो छठा प्लान अभी भी है, हालांकि उस पर फिजिकल काम नहीं हुआ, तैयारियां उसकी पूरी शुरू हो गई हैं। और एक बड़े सिंक्रोनाइज तरीके से ये प्लान सब अपनाए जा रहे हैं, जिनके ऊपर काम, कुछ पे काम शुरू हो गया है, कुछ पे आज शुरू हुआ है, कुछ पे अभी भी तैयारी है, इंतजार है आखिरी इक्विपमेंट का, और वो उसकी, उसकी, उसकी शुरुआत जो है अभी हाल में हो जाएगी।
ऑपरेशंस जो हैं जहां पर चल रहे थे सबसे ज्यादा, वहां रोके नहीं गए हैं, वहां पर भी ऑपरेशंस अभी भी जारी हैं। रिपेयर के मुख्तलिफ चीज़ों को लाकर उनको बाहर निकालने के लिए वो सब काम अभी भी चल रहा है।
तो इकतालीस श्रमिकों को बाहर निकालने के हर संभव प्रयास हो रहे हैं। वहीं ऑगर मशीन को भी दोबारा शुरू करने के लिए काम जारी है। जरूरी सभी औजार मंगाकर उसे सुचारू बनाने का काम जारी है। और आपको बता दें कि कई सारी कोशिश इसमें लगातार की जा रही है। वहीं अपर सचिव तकनीकी सड़क और परिवहन ने जानकारी दी है कि वर्टिकल ड्रिलिंग की प्रगति अब तक ठीक दिशा में है और 15 मीटर की ड्रिलिंग हो चुकी है। आप ये समझिए, बहुत महत्वपूर्ण है, 15 मीटर की ड्रिलिंग हो चुकी है, कुल छियासी मीटर की ड्रिलिंग की जानी है जो कि अगले दो दिन में पूरी हो जाएगी। तो सभी की कोशिश ऐसी है कि हमारे इकतालीस फंसे जो श्रमिक हैं उन्हें जल्द से जल्द बाहर निकाला जाए। देश भर में आज संविधान दिवस मनाया जा रहा है। संविधान दिवस के मौके पर राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने सुप्रीम कोर्ट में संविधान निर्माता डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की प्रतिमा का अनावरण किया। मुख्य न्यायाधीश जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ की पहल पर विधिवेत्ता डॉक्टर अंबेडकर की प्रतिमा का अनावरण हुआ। गौरतलब है कि 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास का दिन स्वतंत्र भारत के इतिहास का बड़ा ऐतिहासिक दिन था। इसी दिन संविधान बनकर पूरा हुआ और उसे अपनाया गया। इसी दिन की याद में हर साल 26 नवंबर को संविधान दिवस मनाया जाता है। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने सुप्रीम कोर्ट में आयोजित कार्यक्रम में भी हिस्सा लिया। कार्यक्रम में राष्ट्रपति ने सर्वोच्च न्यायालय की वार्षिक रिपोर्ट 2022-23 जारी की। इसके साथ ही उन्होंने सर्वोच्च न्यायालय की ई पहल का शुभारंभ, virtual justice clock Hindi ESCR और फास्टर संस्करण 2.0 को भी लॉन्च किया। इस दौरान कार्यक्रम को संबोधित करते हुए राष्ट्रपति ने कहा, संविधान वो आधारशिला है जिस पर भारतीय राष्ट्र खड़ा हुआ है और हर साल नई ऊंचाइयों को प्राप्त कर रहा है। कार्यक्रम को संबोधित करते हुए राष्ट्रपति ने कहा, लिंग, जाति और अन्य भेदभावों के बावजूद प्रत्येक नागरिक को सशक्त बनाने के लिए सभी प्रयास किए गए हैं।
उन्होंने नारी शक्ति का जिक्र करते हुए कहा, राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री और लोकसभा अध्यक्ष सहित अन्य पदों पर महिलाएं काबिज हुई हैं। वहीं कानून मंत्री अर्जुन राम मेघवाल ने भी कार्यक्रम को संबोधित किया। उन्होंने कहा कि आज दुनिया हमें बहुत उम्मीदों से देख रही है। आज पूरे सामर्थ्य से अपनी सभी विविधताओं पर गर्व करते हुए हमारा देश आगे बढ़ रहा है और इसके पीछे हमारी सबसे बड़ी ताकत हमारा संविधान है। भारत के प्रधान न्यायाधीश डी वाई चंद्रचूड़ ने कहा कि लोगों का विश्वास संविधान में अटूट है। उन्होंने कहा, न्यायपालिका की भूमिका यह सुनिश्चित करना है कि कानून न्याय को बनाए रखे। और इसी के साथ ही DDNews के इस विशेष सांकेतिक भाषा समाचार में अभी के लिए इतना ही, लेकिन DDNews पर खबरों का सफर कभी नहीं थमता, इसलिए मुझे और हमारी सहयोगी मनीषा शर्मा को दीजिए अनुमति, लेकिन देखते रहिए DDNews. नमस्कार।